Hello everyone, welcome to my blog आज का blog काफी चाहता इंट्रेस्टिंग रहने वाला है क्योंकि इस blog में बहुत सारी चीज़ें कवर होगी जैसा कि दोस्तों आपको पता होगा हमारा नया घर था तो एक तो हमें bed खरीलना है, एक double bed खरीलना है, एक single bed खरीलना है दूसरा हमने बहुत सारी shopping की है, आप यहाँ पर packet देख सकते हैं अभी मैं नय ओपन करके देखाऊँगा तो ऐसा है कि हर किसी के घरवाले बड़े लोबी टाइप में होते हैं हमारे घरवाले भी सेम बैसे ही है मलब अगर मैं इतनी shopping करता हूँ, कभी भी मेरे को नहीं रोकते बोलते हैं, खरीद तेरा काम है भाई, तेरा review करना है, तेरा वीडियो बनानी है तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब उनसे बोलो कि तुम भी अपने लिए कुछ खरीलो तो वही आना का नहीं, अरे देख लेंगे, आंगे देख लेंगे, तो अब की बार मैं आपको देखाता हूँ, यह कितने सारे packet है और यह सभी मम्मी के लिए होने बाले हैं, तो अब ही देखो कैसा reaction रहेगा उनका तो दूस्तों मैंने सभी packet यहाँ पर रख दिये हैं, मैं इने बाहर निकालता हूँ और आपको देखाता हूँ, देखो एक और दो, बहुत सारे आइटम है, बहुत सारे आइटम मैंने order किये थे, तीन और एक यह चार और पांच और छे और साथ और आठ तो यह इतना सारा सावान order किया है, तो मैं आपको बताता हूँ लगभग दोस्तों 8 प्रोडेक्ट ही है, हमने order किये, तो इन में mostly लगभग 5-6 तो लगभग साडिया हैं और एक मैं सायद सूंट है तो वो भी हम gift करने वाले हैं, बाखी का इसी बात पर एक like तो आप लोगों का बनता है तो चलिए पहले बैड लेने के लिए चलते हैं और आखे फिर दिखाता हूँ कि कैसा रहा पूरा दिन, तो उसके बाद मैं आपको आँगे बात खरेंगे कर दो आपको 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 तो अभी दोस्तो हम सोरूम में आ चुके हैं, यहां पर आप देख सकते हैं काफी तरह तरह के अच्छे अच्छे बैड, सोफे, सारे सामान हैं यह हमारे आगरा की ही दुकान हैं जहां पर यह सभी सामान मिल जाती हैं और काफी अच्छी रेट में मिल जाती हैं तो हमें काफी चीज़ें यहां पर पसंद आई लेकिन फिलाल में हमें जो जरूरत है वही आइटम हम यहां से खरीदेंगे लेकिन आपको एक बार दुकान का लुक दिखा देता हूँ कि इनके पास चितने भी आइटम है काफी ज़्यादा अट्रेक्टिव हैं काफी ज़्यादा देखने में अच्छी है तो इन सभी को देख के हमें तो यह लग रहा है कि सभी के सभी हम खरीद ले लेकिन अभी हम यहां से सिंगल वैड़ खरीदेंगे तो सिंगल वैड़ मैं आपको दिखाता हूँ जो हमने खरीदा है तो आप देख सकते हैं यह सिंगल वैड़ खरीदा है जो की लॉवी के लिए है तो फिलाल में इसको हमें ले जाना है हमने अभी रिक्से वाले को भी बुला लिया है जिसमें यह लेके जाएंगे और इसे हम घर पे ले जाएंगे तो चलिए आँगे हम देखती हैं ब्लॉक को तो दोस्तु हुआ क्या कि हम जब बैड लेने गए ते तो हमारा प्लान था कि हम दो बैड ले गएंगे जिसमें एक सिंगल बैड होगा जो हम लॉबी में टालने के लिए यह यूज में लेंगे और एक डवल बैड का प्लान था कि हम डवल बैड ले लेंगे जो मेरे रूम में आपको मैं दिखाता हूँ यह सिंगल बैड पड़ा रहता है तो इसकी जगह डवल बैड यहां पर डाल देंगे और एक सिंगल बैड लॉबी में डाल देंगे लेकिन हुआ क्या भाई रेट काफी ज़्यादा हाई है कोई रेट की तो कोई दिक्कत नहीं खरीदने तो हैं ही लेकिन हमें एक सिंगल बैड पसंद आया जो की लॉबी के लिए था मतलब अगर कहें तो मेरे पास अल्रेडी बैड है लेकिन डबल बैड ऐसे ही मैं लाना चाह रहा था तो हुआ क्या बैड तो ले आई लेकिन उसका ध्यान नहीं रहा कि बैड के उपर डालने के लिए गद्दा भी चाहिए तो ये ध्यान कब आया जब हम घर आ गए तो आपने बैड देखा होगा बैड का भी सही था का बड़िया तो दोस्तो हमने क्या किया कि ये मैं खृ़ीदा है तो ये मैं लॉबी में रख दिया आप देख सकते हैं ये लॉभी में रख धा ये यवा यहाँ टेबल रके होई है यहाँ पर सुरंट लयाच पर अपना ये इसमल बैड रग दिया नहीं है क्योंकि अभी फिलाल में यहां पर टीवी नहीं है नहा घर है इस वजह से तो दोस्तों आपने यह ब्लॉग देखा काफी इंट्रेस्टिंग ब्लॉग था अगर ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक करना बाकी का आपको मैंने बताया था जो प्रोडेक्ट थे वो प् सब्सक्राइब करके बैल बटन दबा दीचिए जिससे ऐसे इंट्रेस्टिंग ब्लॉग आपको मिलते रहें यह वीडियो देखने के लिए आप सभी का तहें दिल से बहुत बहुत धन्यवाद